दोस्तों, पुराने जमाने में राजा महाराजाओं के इतने बड़े बड़े किले होते थे तो क्या आपने कभी सोचा है कि वो लोग उनकी रक्षा कैसे किया करते थे? अभी हम लोग आए हुए हैं जयपुर के जयगढ़ किले के अंदर, जिस किले को स्पेशली सैनिकों के लिए और बचाव के लिए ही बनाया गया था। यहाँ का मैं आज आपको डिफेंस सिस्टम दिखा देता हूँ, बहुत ही अमेजिंग डिफेंस सिस्टम है। दोस्तों, जिस जगह भी हम खड़े हुए हैं इसको बोलते हैं बुर्ज। आप यहाँ पर देख सकते हैं दीवार के चारों तरफ इसी तरीके के बुर्ज बनाए गए हैं थोड़ी-थोड़ी दूरी पर। अगर मैं इधर से दिखाने की कोशिश करूं जो वो गोल वाला हिस्सा है वो भी सेम इसी तरीके से बुर्ज कहलाता है। अब यहाँ से होता क्या है, यहाँ पर आप छोटे-छोटे झरोके देख रहे होंगे। यहाँ जो सबसे बड़े वाला झरोका है इसमें से जो छोटी तोपें होती थी वो चलाई जाती थी। ये झरोका किस लिए है कि यहाँ से अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो बहुत दूर तक का नजर आएगा। तो यहाँ से जो छोटी तोपें होती थी वो चलाई जाती थी। उसी के साथ में दोस्तों यहाँ पर बहुत अमेजिंग सी ये चीज बनाई गई है। इसका आप पहले आर्किटेक्चर देखिए कि यहाँ से ये इसकी जो है बहुत ज्यादा चौड़ाई है और जैसे जैसे अगर मैं अंदर की तरफ कोशिश करूंगा देखने की तो इसकी चौड़ाई कम है, और अगर यहाँ से आंखों से देखने की कोशिश करेंगे तो बहुत दूर तक का नजर आएगा। इसका भी एक लॉजिक है कि जब दुश्मन उस साइड से देखेगा तो वो जो सैनिक इस साइड में बैठा होगा वो दिखाई दुश्मन को नहीं देगा, लेकिन यहां से सैनिक को दुश्मन बहुत आसानी से दिखाई देगा। अब इस झरोके का काम क्या होता था, यहां से जो बड़ी बंदूकें होती थी उनको चलाया जाता था। इसी तरीके से चारों तरफ यहाँ पर ये झरोके हैं और यहाँ से बड़ी बंदूकों को चलाया जाता था जो दुश्मन किले से दूर की तरफ होता था उनके उन पर आक्रमण करने के लिए। इसी तरीके से अगर मैं नीचे की साइड आपको दिखाने की कोशिश करूं तो यहाँ पर भी एक ऐसा ही सेम झरोका है जो कि किले को बहुत नजदीकी से दिखाता है। अगर यहाँ से आप देखने की कोशिश करेंगे तो दीवार के नजदीक का बिल्कुल नजर आएगा। मैं थोड़ा सा आपको इस साइड से दिखाने की कोशिश करता हूं कि अगर आप इधर से देखेंगे तो जो नीचे वाला हिस्सा है वहां से दीवार के नजदीक वाला हिस्सा आपको देखने के लिए मिलेगा। उसका फायदा क्या है कि यहां से बड़ी वाली बंदूक चलाई जाती थी और यहां से छोटी वाली बंदूक चलाई जाती थी। इसके अलावा इसका क्या काम होता था कि अगर दुश्मन दीवार के नजदीक है और वो रस्सियों के सहारे ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है, आपने मूवीज में और ये जो भी फिल्में होती हैं उनमें देखा होगा कि दुश्मन जो है किलों के ऊपर रस्सियों के सहारे चढ़ने की कोशिश किया करते हैं। तो यहां से गरम तेल डाल दिया जाता था ताकि दुश्मन वहीं तबाह हो सके, मर सके। तो ये बहुत ही गजब की टेक्नोलॉजी वाला डिफेंस सिस्टम यहाँ पर इन्होंने, जो पहले राजा महाराजा होते थे उन्होंने बना रखा है। अंदर की साइड आप देख सकते हैं ये किला है, ये पूरा किला इसी इन्हीं दीवारों से, इन्हीं सैनिकों से प्रोटेक्टेड होता था। यहाँ चारों तरफ ये दीवारें हैं, आप देख ही सकते हैं, और चारों तरफ छोटे-छोटे बुरुज बने हैं थोड़ी-थोड़ी दूरी पर, जिन पर सैनिक बैठते थे और वो इस किले की रक्षा करते थे और पूरी इस चारों तरफ की जो भी जगह है उसकी रक्षा किया करते थे। क्योंकि ये जगह स्पेशली जयगढ़ फोर्ट जो था वो स्पेशली सैनिकों के लिए, सुरक्षा के लिए ही बनाया गया था। और दोस्तों इसी साइड में आप देख सकते हैं सैनिकों के लिए छोटे-छोटे जगह-जगह पर वॉशरूम भी बनाए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये उसी समय का वॉशरूम है जो कि सैनिकों के लिए उस समय जो सुरक्षा करते थे, सैनिक गार्ड, सिक्योरिटी गार्ड्स होते थे, उनके लिए बनाया गया था। और दोस्तों दीवार को आप बिल्कुल दूर तक देख सकते हैं, सभी जगह ये छोटे-छोटे झरोके हैं। जो बड़े वाला झरोका मैंने आपको जैसे बताया कि बड़ी बंदूक चलाने के लिए और नीचे छोटे वाला छोटी बंदूक चलाने के लिए। यहाँ पर एक-एक सैनिक खड़ा हुआ होता था, तो आप देख सकते हैं कितनी जबरदस्त सिक्योरिटी होगी यहाँ पर इस किले की। तो दोस्तों जैसे ही किले की दीवारों से आप नीचे की साइड इस रास्ते से आएंगे तो यहाँ पर एक कमरा देखेंगे। इसी यही वो कमरा है जहां पर जो बंदूकों का बारूद होता था, तोपों का बारूद होता था, एक तरीके से यहाँ पर एक असला स्टोर किया जाता था और यहाँ से उसका इस्तेमाल किया जाता था। यहाँ से लेकर वहां तक वो सभी कमरे बने हुए हैं। इसको मैं आपको अंदर से दिखा देता हूं एक बार, आप देख ही सकते हैं किस तरीके से ये मतलब काफी बड़े-बड़े हैं, ये काफी एक सुरंग टाइप है। अभी तो अंधेरा हो रखा है यहाँ पर और बहुत पुराना है, थोड़ा सा अलग ही दिख रहा है आपको, ये खंडर टाइप अभी हो चुका है। तो दोस्तों ये था वो तरीका जिस तरीके से इस किले की रक्षा की जाती थी, या कह सकते हैं कि डिफेंस सिस्टम किस तरीके से ये वर्क किया करता था। और दोस्तों ये जो आप सामने दीवारें देख रहे हैं, ये दीवारें इस महल को कवर्ड करती हैं, इसकी सुरक्षा करती हैं। और ये वही दीवारें हैं जो चारों तरफ से इस महल को, जयगढ़ फोर्ट को और आमेर फोर्ट को घेरती हैं। चारों तरफ से ये 12 किलोमीटर लंबी दीवारें हैं और देख सकते हैं कितनी विशाल और कितनी दूर तक फैली हुई ये दीवारें हैं। ऐसा बताया गया है कि दुनिया की तीसरे नंबर की ये सबसे बड़ी दीवार है। तो इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।